नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के बहत्तर हजार शिक्षकों के पदों के सृजन पर शिक्षा मंत्री की मंजूरी। राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में बहत्तर हजार शिक्षकों के नए पदों के सृजन के लिए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी सहमति दे दी है। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्रस्ताव पर उन्होंने अपनी मंजूरी दी। बता दें, शिक्षकों के पद सृजन संबंधित फाइल अब विधि विभाग और वित्त विभाग जाएगी, जहां से स्वीकृति के बाद इसे कैबिनेट में रखा जाएगा। वर्ष 2000 में झारखंड अलग राज्य होने के बाद प्राथमिक और मध्य विद्यालय में शिक्षकों के पदों का सृजन नहीं हुआ था। बता दें, प्राथमिक से मध्य विद्यालय में स्कूल अपग्रेड हुए थे, लेकिन हर स्कूल में आवश्यक न्यूनतम तीन पदों का सृजन नहीं हो सका था। शिक्षा मंत्री की सहमति के बाद उम्मीद की जा रही है कि पदों के सृजन के साथ साथ पहले से रिक्त तेईस हजार पदों पर भी नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सकेंगी। झारखंड में दुर्गा पूजा के अष्टमी के दिन से बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के मौसम में अगले पाँच से छः दिनों तक कोई खास बदलाव होने की संभावना नहीं है। बता दें, बंगाल की खाड़ी से सटे अंडमान निकोबार द्वीप समुद्र में एक कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है। कल तक और मार्ग होकर पश्चिम उत्तर की तरफ बढ़ दक्षिण उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के तटीय की तरफ बढ़ने की संभावना है। इसका असर देश के विभिन्न राज्यों में तेरह अक्टूबर से दिखने लगेगा। संभावना है कि तेरह और चौदह अक्टूबर को रांची समेत राज्य के विभिन्न जिलों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की जाएगी। वैज्ञानिक सहायकों की वैकेंसी रद्द का कारण। झारखंड हाई कोर्ट के आदेश के बाद झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने वैज्ञानिक सहायकों के लिए वैकेंसी निकाली थी, लेकिन सुबह में विज्ञापन प्रकाशन के बाद शाम में उसे रद्द कर दिया गया। आपको बता दें कि कुल छियासठ पदों के लिए विज्ञापन निकाला गया था। आयोग के परीक्षा नियंत्रक ने जानकारी दी है कि कार्मिक विभाग के निर्देश के आलोक में वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 का विज्ञापन रद्द किया गया है। पीएलएफआई के दो नक्सली गिरफ्तार। झारखंड के खूंटी जिले के पुलिस अधीक्षक को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने 8 अक्टूबर की रात को ग्यू जंगल से दो पीएलएफआई के सदस्यों को धर दबोचा है। बता दें, उनके पास से देसी दो नाली बंदूक, 25 गोली, पीएलएफआई का पर्चा, चंदा रसीद, मोबाइल बरामद किया गया है। मौके से चार उग्रवादी अंधेरे और जंगल का फायदा उठाकर भागने में सफल रहे। वहीं गिरफ्तार नक्सलियों में एक नाबालिग है, वहीं दूसरी की पहचान विनोद नायक के रूप में की गई है। नवरात्र के तीसरे दिन हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan पहुंचे इटखोरी। झारखंड के चतरा जिले के इटखोरी में शारदीय नवरात्र के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा हुई। बता दें, इस मौके पर मां भद्रकाली मंदिर में भक्तों की भीड़ रही। सुबह से ही भक्तों का आना जाना लगा रहा। बता दें, शनिवार को झारखंड हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan मां भद्रकाली के दरबार पहुंचे और सब परिवार पूजा अर्चना की।
बता दें, बिहार के कला संस्कृति एवं खेलकूद मंत्री डॉक्टर आलोक रंजन ने भी सब परिवार मां भद्रकाली मंदिर में पूजा की। दो लाख सोलह हजार लोगों ने पीएम मोदी को लिखा आभार पत्र। भाजपा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस सत्रह सितंबर से सात अक्टूबर तक राज्य में चलाए गए सेवा समर्पण के दौरान किए गए कार्यों को साझा किया है। प्रदेश भाजपा की ओर से दावा किया गया कि बीस दिनों तक चले इस अभियान के तहत इक्यानवे हजार लोगों का कोविड टीकाकरण कराया गया और भाजपा कार्यकर्ताओं ने ग्यारह सौ इकतीस यूनिट रक्तदान किया। इस दौरान छह सौ उनचालीस स्थानों पर स्वच्छता अभियान चलाया गया और एक सौ तैंतीस दिव्यांगों के बीच उपकरणों का वितरण किया गया। वहीं भाजपा ने यह भी कहा है कि पार्टी की ओर से अभियान के दौरान छप्पन स्थानों पर तिरंगा यात्रा निकाली गई। दावा किया गया कि अभियान के समापन के दिन प्रदेश के सभी बूथों से दो लाख सोलह हजार सात सौ चालीस लोगों ने प्रधानमंत्री को आभार पत्र लिखा। दुर्गा पूजा में विधि व्यवस्था रहेगी टाइट। दुर्गा पूजा को लेकर रांची जिले की विधि व्यवस्था पुख्ता होगी। शनिवार को रांची उपायुक्त एवं एसएसपी ने संयुक्त आदेश जारी किए हैं। जिला प्रशासन ने दुर्गा पूजा समितियों से अपील की है कि कोविड नाइन्टीन की आशंका को देखते हुए पूजा में आडंबर न करें। आकर्षक लाइट, साउंड बॉक्स आदि का उपयोग वर्जित रहेगा। वहीं पंडाल में विराजमान माता की प्रतिमा को कपड़े से चारों ओर से ढकने का निर्देश दिया गया है। बता दें, जबरन चंदा वसूली की शिकायत पर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। षष्ठी से विजयदशमी तक पूजा समितियों को कोविड नाइन्टीन को लेकर सरकार द्वारा जारी निर्देश का पालन करना आवश्यक होगा। ग्यारह अक्टूबर को मौन व्रत करेगी कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस ग्यारह अक्टूबर को मौन व्रत करेगी। बता दें, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में राजभवन के समक्ष पार्टी के नेता और कार्यकर्ता मौन व्रत के रूप में ही धरना पर बैठेंगे। बता दें, कांग्रेस इस विरोध के जरिए भाजपा के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा को तत्काल बर्खास्त करने और हत्याकांड में शामिल उनके बेटे आकाश मिश्रा सहित सभी दोषियों की तत्काल गिरफ्तारी की मांग करेगी। बता दें, राजभवन के समक्ष 10 बजे से 1 बजे तक यह कार्यक्रम होगा। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने बताया कि जिस प्रकार लखीमपुर की घटना के दोषियों को भाजपा की सरकार बचाने का प्रयास कर रही है, इससे यह साफ होता है कि भाजपा के शासनकाल में न्याय नहीं मिल सकता। नर्सिंग कौशल कॉलेज की प्रवेश परीक्षा आज। झारखंड की युवतियों को नर्सिंग और स्वास्थ्य के क्षेत्र में स्वावलंबी बनाने के लिए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर लगातार कार्य जारी है। बता दें, इसी के तहत प्रज्ञा फाउंडेशन की ओर से संचालित नर्सिंग कौशल कॉलेज में नामांकन के लिए रविवार 10 अक्टूबर को लिखित परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। राज्य के 23 जिलों में 24 अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया गया है। बता दें, इसमें कुल 960 सीटों के लिए दस हज़ार से अधिक छात्राओं ने आवेदन किया है।
झारखंड में कोरोना के नौ मरीज मिले हैं, जो रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम से एक, बोकारो से एक, रामगढ़ से एक, खूंटी से दो मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ आठ है। भारत में सत्रह हज़ार नौ सौ तीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख चौबीस हज़ार दो सौ चौंसठ है। पाँचवीं तक स्कूल खोलने की मांग। स्वतंत्र राष्ट्रवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राम प्रकाश तिवारी ने कहा है कि झारखंड में नर्सरी से पाँचवीं तक की कक्षाएँ जल्द खोली जानी चाहिए। 20 मार्च से झारखंड राज्य के सभी सरकारी और निजी स्कूलों में नर्सरी से पाँचवीं तक की पढ़ाई बंद करके सरकार लाखों बच्चों का भविष्य खराब कर रही है। बता दें, बिहार, यूपी, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश सहित कई राज्यों में कक्षा एक से बारह की पढ़ाई शुरू हो चुकी है। लगभग सभी स्कूलों को खोल दिया गया है, लेकिन हेमंत सरकार ने अभी तक नर्सरी से पाँच कक्षा की पढ़ाई शुरू नहीं करके छोटे बच्चों को निरक्षर रख रही है। उन्होंने कहा कि दुर्गा पूजा के बाद स्कूल शुरू नहीं किया तो पार्टी द्वारा पाँच सूत्री मांग को लेकर राजभवन के सामने धरना देकर आंदोलन शुरू करेंगे। स्कूली बच्चों को दी गई उनके अधिकारों की जानकारी। खूंटी शहर के एस एस हाई स्कूल में शनिवार को अमृत भारत महोत्सव के तहत नालसा और झालसा के निर्देशानुसार जिले जज सह डालसा खूंटी के अध्यक्ष सत्य प्रकाश के निर्देशानुसार कानूनी जागरूकता सह कानूनी सेवा कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें बच्चों के लिए और बच्चों के अनुकूल कानूनी सेवाएँ और उनकी सुरक्षा पर जानकारी साझा की गई। यह कार्यक्रम अखिल भारतीय जागरूकता अभियान के तहत आयोजित की गई। पंडालों में कैंप लगाकर हरा राशन कार्ड के लिए आवेदन लिया जाएगा। झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत हरा राशन कार्ड बनाने में आई तेजी पर उपायुक्त ने सराहना की है। उन्होंने हरा राशन कार्ड बनाने के लिए पूजा पंडालों में कैंप लगाकर आवेदन लेने का निर्देश जिला आपूर्ति पदाधिकारी को दिया है। बता दें, इस योजना के तहत गरीब लोगों को मासिक सब्सिडी वाले पाँच किलोग्राम खाद्यान्न प्रति माह एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से दिया जाएगा, जिसमें आदिम जनजाति परिवार, विधवा, परित्यक्ता, ट्रांसजेंडर, चालीस प्रतिशत से अधिक विकलांग, असाध्य बीमारी, एकल वृद्धि, एससी और एसडी को प्राथमिकता दी जाएगी। उपायुक्त ने शनिवार को विभिन्न विभागों की समीक्षा कर रहे थे। इकतीस तक राशन कार्ड करे सरेंडर। राजधानी में राशन कार्ड बनाकर अनाज का उठाव करने वाले संपन्न लोगों को जिला प्रशासन ने अपना कार्ड सरेंडर करने का एक और मौका दिया है। बता दें, अब 31 अक्टूबर तक अयोग्य लोगों को राशन कार्ड सरेंडर करने को कहा गया है। पहले अंतिम तिथि 30 सितंबर निर्धारित थी। इस संबंध में उपायुक्त छवि रंजन ने आम सूचना जारी करते हुए अयोग्य लोगों से कहा है कि यह अंतिम मौका दिया जा रहा है। उक्त समय अवधि के बाद अपात्र व्यक्ति द्वारा अंत्योदय अन्न योजना एवं पूर्वविकता प्राप्त गृहस्थ योजना राशन कार्ड का लाभ लिए जाने की सूचना प्राप्त होने पर अधिनियम के अंतर्गत वसूली और कानूनी कार्रवाई होगी।
नाबालिग से दो साल तक दुष्कर्म। झारखंड के सिमडेगा जिले के एक गांव में नाबालिग लड़की के साथ दो साल तक दुष्कर्म करने के आरोप में अंठावन वर्षीय एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने शनिवार को यह जानकारी दी। बता दें, शिकायत मिलने के बाद आरोपी को नज़दीक के जंगल से पुलिस ने पकड़ लिया है। पीड़िता ने अपने बयान में बताया कि घुटबहार कुंवर टोली गांव में पड़ोस में रहने वाला व्यक्ति मां के काम पर चले जाने के बाद घर आता था और उसके साथ दुष्कर्म करता था। गिरिडीह बनेगा राज्य का पहला सोलर सिटी। झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार सोनू ने शनिवार को प्रेस वार्ता किया। उन्होंने गिरिडीह को सोलर सिटी बनाए जाने के सरकार के फैसले के बारे में विस्तार से बताया। विधायक सुदिव्य ने कहा कि Hemant सोरेन की सरकार ने गिरिडीह को सोलर सिटी के रूप में चयन किया है। गिरिडीह राज्य का पहला सोलर सिटी होगा। गिरिडीह शहरी क्षेत्र में इकतालीस मेगावाट बिजली की खपत है। सोलर संरचना का निर्माण इकतालीस मेगावाट बिजली को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। बताया कि शहर के लगभग तीस हजार घरों में सोलर पैनल लगाया जाएगा। रूपा तिर्की मौत मामला। झारखंड के साहेबगंज की थाना प्रभारी रूपा तिर्की मौत मामले की जांच कर रही सीबीआई की टीम साहेबगंज से पटना लौट गई है। टीम पटना पहुंचकर सीबीआई के वरीय अधिकारियों को अब तक के हुए अनुसंधान से अवगत कराएगी। हालांकि अब तक जांच में सीबीआई को कई अहम जानकारी मिली है, जिसके बाद सीबीआई ने जांच तेज की है। नवरात्र का त्यौहार शुरू हो जाने की वजह से सीबीआई की टीम पटना चली गई है। झारखंड के माइनिंग क्षेत्रों में बढ़ रही है गर्भपात की घटनाएं। धनबाद शहर झारखंड के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में से एक है। बता दें, यहाँ वायु प्रदूषण की स्थिति इतनी बुरी है कि हर पल इंसान जो सांस अपने अंदर भर रहा है वह जहरीली होती जा रही है। पीएम दस की अगर बात करें, धनबाद प्रदूषित शहरों की सूची में टॉप दस में आ जाता है। हालांकि पीएम टू पॉइंट फाइव का स्तर यहाँ अभी नियंत्रित है। लैंसेट की हालिया रिपोर्ट यह कहती है कि वायु प्रदूषण महिलाओं के स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव डाल रहा है, जिसकी वजह से गर्भपात सहित अन्य समस्याएं बढ़ रही है। झारखंड जहां कोयले की कई खदान हैं और कई इंडस्ट्रियां भी हैं, यहां की स्थिति पर विचार करना भी जरूरी है। पंडाल तैयार, कल से होंगे मां के दर्शन। शहर के बड़े पंडाल बनकर तैयार हो गए हैं। बता दें, षष्ठी से पंडाल के पट को खोल दिया जाएगा। वहीं पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी सादगी से पूजा का आयोजन हो रहा है। पंडाल भले आकार में छोटा सही, लेकिन मां की सुंदर प्रतिमा पंडाल की शोभा बढ़ाने के लिए काफ़ी है। बता दें, कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए पंडाल परिसर में सख्ती बरती जाएगी। वहीं भीड़ को नियंत्रण करने के लिए निजी सुरक्षाकर्मी व पुलिस बल भी तैनात रहेंगे।
कश्मीर में हिंदू सिखों की नृशंस हत्या के विरोध में बजरंग दल का गुस्सा फूटा। कश्मीर घाटी में हुए हिंदू सिखों की नृशंस हत्या के विरोध में शनिवार को पूरे देश में उबाल था। हत्या की घटना के विरोध में विश्व हिंदू परिषद की युवा शाखा बजरंग दल के नेतृत्व में लाखों राष्ट्रभक्त युवाओं ने देश भर में जम्मू कश्मीर के कन्याकुमारी तथा गुवाहाटी व ईटानगर से जैसलमेर तक लगभग पैंतीस सौ स्थानों पर प्रदर्शन कर आतंकवाद व आतंकी पाकिस्तान का पुतला दहन किया। झारखंड कंबाइंड परीक्षा तेईस तक भरे जाएंगे फॉर्म। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 में शामिल होने के लिए शनिवार से ऑनलाइन फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि तेईस अक्टूबर निर्धारित है। बता दें कि इस परीक्षा के माध्यम से कृषि तथा इससे संबद्ध पाठ्यक्रमों जैसे BSc in animal and husbandry आदि में दाखिला होता है। यह परीक्षा नवंबर माह में आयोजित की जाएगी। जे टेट पास को मिलेगा मौका। 2016 में टेट पास अभ्यर्थियों को मिलेगा मौका। बता दें, प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने से 2016 में शिक्षक पात्रता परीक्षा पास तिरपन हजार अभ्यर्थियों को पहली बार मौका मिलेगा। 2015-16 के बाद शिक्षकों की नई नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। वहीं 2013 शिक्षक पात्रता परीक्षा के सड़सठ हजार पास अभ्यर्थियों में से उन्नीस हजार अभ्यर्थियों की नियुक्ति हो चुकी है। ऐसे में 2013 के टेट पास करीब अड़तालीस हजार अभ्यर्थी अभी भी नियुक्ति प्रक्रिया से वंचित हैं। इस आधार पर राज्य में एक लाख एक हजार टेट पास अभ्यर्थी हैं। धन्यवाद। आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।